नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Samajwadi Party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav को आंदोलनजीवी राकेश टिकैत का अपमान बर्दाश्त नहीं हो रहा है। राकेश टिकैत के हमदर्द बने हैं Akhilesh Yadav. जी हां, जिस तरीके से कल सीडीएस जनरल बिपिन रावत के श्रद्धांजलि समारोह में राकेश टिकैत के खिलाफ नारेबाजी हुई, राकेश टिकैत मुर्दाबाद के नारे लगे, वो दरअसल Akhilesh Yadav को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। यही वजह है कि Samajwadi Party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav की ओर से ट्वीट करते हुए ये लिखा गया है कि BJP वालों ने राकेश टिकैत का विरोध किया है। अब राकेश टिकैत के साथ जो हमदर्दी Akhilesh Yadav जता रहे हैं, उस पर अब Akhilesh Yadav ट्रोल हो चुके हैं। लगातार अब देश की जनता Akhilesh Yadav को घेर रही है। सवाल ये भी है कि आखिर Akhilesh Yadav राकेश टिकैत को लेकर इतनी हमदर्दी क्यों जता रहे हैं? वजह बिल्कुल साफ है, आंदोलनजीवी राकेश टिकैत जो एक साल से दिल्ली के बॉर्डर पर आंदोलन चला रहे थे, जिस तरीके से किसानों के नाम पर इस आंदोलन की आड़ में ये सियासी रोटियां सेकी जा रही थी, एक राजनीतिक एजेंडा जो चलाया जा रहा था, अब उसे बड़ा झटका लगा है। राकेश टिकैत अब अकेले पड़ चुके हैं। राकेश टिकैत का ये एजेंडा जिसकी आड़ में वो चला रहे थे, यानी आंदोलन अब खत्म हो चुका है और Akhilesh Yadav भी इसी वजह से बौखलाए हुए हैं, छटपटाए हुए हैं, जो उनके ट्वीट में भी साफ तौर पर दिखाई दिया। दरअसल कल जब Rakesh Tikait CDS general Bipin Rawat के श्रद्धांजलि समारोह में उन्हें श्रद्धांजलि देने पहुंचे तो वहां राकेश टिकैत के खिलाफ नारेबाजी की गई। राकेश टिकैत के खिलाफ लोगों का गुस्सा फूट पड़ा कि आखिर ये शख्स जो देश का विरोध करता है, जो देश को बदनाम करता है, जो खालिस्तानियों के साथ मीटिंग करता है, आखिर ये यहाँ श्रद्धांजलि देने एक आ, सेना के जवान को क्यों पहुंचा है, वो भी सीडीएस जनरल बिपिन रावत को। इस तरीके के लोगों की प्रतिक्रियाएं वहां से सामने आई और अब Akhilesh Yadav ने एक वीडियो ट्वीट किया जिसपे उन्होंने लिखा कि जनरल रावत जी की अंतिम यात्रा में किसान नेता राकेश टिकैत जी के खिलाफ नारे लगाने वाले भाजपाइयों ने साबित किया है कि वो जय जवान जय किसान के उद्घोष में विश्वास नहीं करते हैं। ये सेना का अपमान भी है और किसान का भी। शोक के समय में भाजपाइयों का ऐसा अभद्र व्यवहार देश माफ नहीं करेगा। ये Akhilesh Yadav का ट्वीट है जिसमें वो ये कह रहे हैं कि जय जवान जय किसान BJP इसमें विश्वास नहीं करती है। सवाल Akhilesh Yadav से ये है कि राकेश टिकैत आखिर उन्हें कौन से किसान नजर आते हैं और क्यों जनरल CDS Bipin Rawat से उनकी तुलना की गई है। एक तरफ सीडीएस जनरल बिपिन रावत हैं जिन्होंने देश के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान न्योछावर किया है, जिन्होंने देश के लिए अपने इस तरीके से शहादत दी है, हेलीकॉप्टर हादसे का वो शिकार हो गए, लेकिन जितने बेहतरीन कार्य सेना के मनोबल को बढ़ाने के लिए उनकी तरफ से किए गए, देश के लिए किए गए, वो देश कभी नहीं भूल सकता है। लेकिन वहीं दूसरी ओर राकेश टिकैत हैं। राकेश टिकैत ने जिस तरीके से बीते एक साल में किसानों के नाम पर इस आंदोलन को चलाया है और उस आंदोलन की आड़ में जिस तरीके से देश में हिंसा भड़की है, देश में उपद्रव हुआ है, देश की राजधानी दिल्ली में जिस तरीके से लाल किले का अपमान हुआ है, खालिस्तानियों के साथ उन्होंने मीटिंग की है, वो खालिस्तानी जो देश के दुश्मन हैं, जो देश के बंटवारे की बात करते हैं, उन्हें Akhilesh Yadav किसान बता रहे हैं। उस राकेश टिकैत को किसान बता रहे हैं जो देश में युद्ध की धमकी देता है, जो राकेश टिकैत संसद का अपमान करता है, जो सरकार को धमकी देता है, वो राकेश टिकैत आखिर किसान कैसे हो सकता है? ये सवाल भी Akhilesh Yadav से लगातार पूछा जा रहा है कि आखिर क्यों Akhilesh Yadav की ओर से ये ट्वीट किया गया और उसमें जय जवान जय किसान के उद्घोष में BJP विश्वास नहीं करती है, राकेश टिकैत का अपमान किया गया है। ये तमाम दावे Akhilesh Yadav की ओर से किए गए हैं। जाहिर तौर पर Uttar Pradesh में 2022 में विधानसभा चुनाव है और अब राकेश टिकैत की जो सियासी रोटियां जिस आंदोलन की आड़ में वो सेक रहे थे, अब वो दुकान बंद हो चुकी है और शायद यही वजह है कि Akhilesh Yadav इस तरीके से झटपटाए हुए हैं, क्योंकि वो भी समझ चुके हैं कि अब Uttar Pradesh के विधानसभा चुनाव में किसानों के नाम पर जो वो चुनावी दाल गलाने की कोशिश कर रहे थे वो अब मुमकिन नहीं हो पाएगा, क्योंकि Kisan andolan को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला कर लिया है, कृषि कानूनों को रद्द कर दिया गया है। तो वहीं तमाम इन आंदोलन जीवियों की वो मांगे मान ली गई हैं जिसकी आड़ में ये लगातार आंदोलन चला रहे थे। और राकेश टिकैत को बड़ा झटका इसलिए लगा है क्योंकि राकेश टिकैत को संयुक्त किसान मोर्चा ने भी पूरी तरीके से दरकिनार कर दिया है, बाहर का रास्ता दिखा दिया है। तो अब राकेश टिकैत जिसकी आड़ में Congress पार्टी से लेकर Samajwadi Party और आम आदमी पार्टी Uttar Pradesh में सियासी रोटियां सेकने की तैयारी कर रही थी, अब वो राकेश टिकैत उनके एजेंडे को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। अब वो Uttar Pradesh के 2022 विधानसभा चुनाव में मुद्दों पर सियासी रोटियां नहीं सेक पाएंगे, क्योंकि सरकार ने मुद्दे ही खत्म कर दिए हैं। किसानों के नाम पर उन्हें बरगलाया जा रहा था, उन्हें बहकाया जा रहा था, देश को गुमराह किया जा रहा था, लेकिन अब ये सब कुछ खत्म हो चुका है। सवाल यही है कि राकेश टिकैत को आखिर किसान Akhilesh Yadav क्यों बता रहे हैं, क्योंकि इसमें वो अपना चुनावी फायदा देख रहे हैं। अगर बात राकेश टिकैत की की जाए तो जो वीडियो सामने आया है, आपको बता दें कल जब राकेश टिकैत अंतिम दर्शन के लिए CDS जनरल बिपिन रावत के घर जहां उनका पार्थिव शरीर रखा हुआ था वहां पहुंचे तो वहां उनका कड़ा विरोध किया गया, उनके खिलाफ लोगों की भारी नाराजगी देखने को मिली।
काफी जो नारेबाजी है वो की गई और तमाम जो वहां लोग मौजूद थे जो नारेबाजी कर रहे थे उनसे जब आ, मीडिया ने ये पूछा कि आखिर ये राकेश टिकैत का विरोध क्यों कर रहे हैं, तो उनकी तरफ से साफ तौर पर यह कहा गया कि राकेश टिकैत देश का दुश्मन है, देश को बहुत पीछे राकेश टिकैत ले गया है, इसलिए नारे लगाए जा रहे हैं। वहीं कई और लोगों ने ये भी कहा कि राकेश टिकैत का यहां आना पूरी तरीके से गलत है, ऐसे आदमी को ऐसी महान विभूति के दर्शन के लिए नहीं आना चाहिए, राकेश टिकैत डकैत है। इस तरीके की बयानबाजी भी वहां राकेश टिकैत के खिलाफ देखने को मिली। यानी भारी गुस्सा, भारी नाराजगी वहां राकेश टिकैत के खिलाफ लोगों ने जाहिर की, क्योंकि राकेश टिकैत वो हैं जो देश में सेना का अपमान करते आए हैं। कई मौके ऐसे आए हैं जब उन्होंने खुलेआम देश के जवानों का अपमान किया है। हमने लाल किले पर हिंसा देखी कि किस तरीके से वहां जो दिल्ली पुलिस के सिपाही थे, जो सीआरपीएफ के वहां सिपाही थे, उनका अपमान किया गया। वो किस तरीके से अपनी कूद कर उन्होंने जान बचाई, वो तमाम वीडियोस, वो तमाम फोटोज भी राकेश टिकैत को यहां पहुंचने से पहले एक बार जरूर देखने चाहिए थे कि किस तरीके से उन्होंने अपने एजेंडे को आगे रखने के चक्कर में देश का अपमान किया है, देश की सेना का अपमान किया है, देश के जवानों का अपमान किया है और खुलेआम उन्हें टारगेट किया गया है। तो यही तमाम चीजें हैं जिसके चलते कल राकेश टिकैत का भारी विरोध देखने को मिला, लोगों की गुस्सा और नाराजगी देखने को मिली। लेकिन उस गुस्से और नाराजगी पर इस तरीके से Akhilesh Yadav की हमदर्दी जताना राकेश टिकैत के लिए, इस तरीके से BJP को टारगेट करना, ये भी समझ से परे है। हालांकि इसमें कोई संकोच नहीं है कि Akhilesh Yadav और Samajwadi Party किस रणनीति पर काम करती है, आखिर उनकी सोच क्या है, उनकी विचारधारा क्या है। ये वही Samajwadi Party है जो खुलेआम जिन्ना की तारीफ करती है, जो देश के विभाजन का जिम्मेदार है, वो आतंकवाद की तारीफ करती है, वो देश की पुलिस पर सवाल उठाती है, लेकिन आतंकियों के आ, की तारीफ की जाती है। ये वही Akhilesh Yadav हैं। तो इनकी सोच क्या है, इनकी मानसिकता क्या है, ये बार बार सामने आया है। और ऐसे में राकेश टिकैत का समर्थन करना इसमें कोई चौंकने वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ, इतना जरूर है कि राकेश टिकैत जो इनके एजेंडे को आगे बढ़ा रहे थे, जो 2022 Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव में इनके लिए कहीं ना कहीं किसानों का मुद्दा आगे बढ़ा रहे थे, अब उन्हें बड़ा झटका लगा है। सरकार ने अब उस एजेंडे पर प्रहार किया है और यही वजह है कि Akhilesh Yadav इस तरीके से बौखलाए हुए हैं। Akhilesh Yadav BJP को टारगेट कर रहे हैं क्योंकि अब वो समझ चुके हैं कि अब जो दुकान चलाई जा रही थी इस आंदोलन की आड़ में वो बंद हो चुकी है और कोई चारा फिलहाल Akhilesh Yadav के पास नहीं बचा है। तो वहीं राकेश टिकैत भी अब पूरी तरीके से बेनकाब हो चुके हैं। लोगों का भारी गुस्सा और नाराजगी का सामना राकेश टिकैत को लगातार करना पड़ रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।